नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tractors Ki Duniya चैनल पर। मेरा नाम है यश जाट और आज हम आए हैं श्री उमिया की शॉप पर। तो यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर जो disc plough है रिवर्सिबल, उसके बारे में हम जानकारी सर से लेते हैं। ये कुछ नई तरीके से इन्होंने डिज़ाइन किया है, क्या इसकी खूबियाँ है, किन किसान भाइयों को इससे फ़ायदा हो सकता है, पूरी ही जानकारी सर से लेते हैं। सर आपका स्वागत है। सर आप अपने इस disc plough के बारे में जानकारी हमारे किसान भाइयों को दीजिए।
ओके, आ, ये disc plough है mb plough के मुकाबले जहां थोड़ा नमी रहता है उसके लिए disc plough ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि mb plough के मुकाबले इसमें डीजल की खपत कम होती है और जो ट्रैक्टर पे लोड आता है वो कम आता है। तो जहां नमी है तो वहां disc plough यूज़ करना चाहिए। और इसमें ये ऑटोमेटिक रिवर्सेबल disc plough है, जैसे नाली नाली में अपना व्हील जाएगा तो अपने आप वो मूव कर जाएगा। और ये 45 एचपी के लिए है। अगर आपको 35 या 40 एचपी में यूज़ करना है तो टू डिस्क वाला आएगा, वो उसमें बेस्ट चल सकता है। इसके अलावा हम हाइड्रोलिक रिवर्सेबल disc plough भी बना रहे हैं। पचास एचपी से लेकर पचहत्तर एचपी तक अगर नमी है सोइल में तो ये बेस्ट है। वहाँ अगर मानो कि स्टोन है या कोई मूली आने का चांस है तो इसमें जो है इसका टाइन है वो दिया गया है बोरन स्टील का, उसका एक साल का गारंटी रहेगा। अगर टाइन टूटता है या मुड़ता है तो कंपनी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देगा किसान को। इसके अलावा इसमें डिस्क जो लगा है वो जर्मन कंपनी का लगा है, उसका भी लाइफ टाइम मतलब कि डिस्क ख़त्म हो जाए तब तक का गारंटी रहेगा।
अच्छा सर, आप हमें इनकी जो प्राइस है वो भी थोड़ा सा बताइएगा।
हाँ जी। आ, इसका अस्सी हज़ार रुपया प्राइस है हमारा कंपनी का प्राइस, और इसका है एक लाख पैंतीस हज़ार।
एक लाख तो सर इन पर भी सब्सिडी वगैरह अवेलेबल है?
हाँ जी। हाँ हाँ, ये हमने अभी टेस्टिंग रिपोर्ट बन गई है और सारे स्टेट में धीरे धीरे इसको अप्रूवल करवा रहे हैं।
और एमपी में अभी भेजा है सर?
एमपी में अभी हम इसका डेमो चल रहा है और कुछ जगह पे जहाँ नमी वाला एरिया है वहाँ से अच्छा फीडबैक मिल रहा है।
और सर ये मतलब जो सॉफ्ट सॉइल है उसके लिए सबसे बढ़िया है।
हाँ, सॉफ्ट सोइल के लिए थोड़ा नमी वाला सोइल है उसमें बहुत अच्छा है ये।
और सर डीजल खपत की यदि हम बात करें, 45 एचपी के ट्रैक्टर से इसे हम चलाते हैं तो कितना ट्रैक्टर डीजल ले लेगा सर?
आ, वो थोड़ा क्या है सोइल कंडीशन और आप डेप्थ किस तरह से ले रहे हैं उसके हिसाब से वो थोड़ा पता चलेगा। लेकिन हम सीधा उसको mb plough से मुकाबला करें तो mb plough से कम लेगा, ये पक्का है।
सर ये कितनी डेप्थ लेके चल सकता है?
ये नौ इंच से लेके बारह इंच तक आराम से चल जाएगा।
9 से 12 है ना?
हाँ जी।
तो दोस्तों आपने disc plough को जो कि नया अभी मॉडल आया है उसके बारे में जानकारी सर ने दी। उम्मीद करता हूं कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अन्य किसान भाइयों तक शेयर जरूर करिएगा। जल्दी मुलाकात करेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय किसान।